तो अभी मैं डिसकस कर रहा हूँ अप्टिकल इंस्टूमेंट राइट इंस्टूमेंट इसमें खास करके न यह जो आपके अप्टिकल डिवाइसेज होते हैं जैसे सिंपल माइक्रोस्कोप, कंपाउंड माइक्रोस्कोप, टेलिस्कोप उनका यह अपना मैगनिफाइंग पा जुँआ आपकार बीटा और इंस्टूमेंट के साथ में और इंस्टूमेंट और ईमेज ऋनड बजूम्ध इंस्टूमेंट, इस ये-दिम हुआ यह कोई object ले लो जैसे यह आपका object है इसकी height h है यह i है और अगर यह इनका beach का distance आप d रखते हो d मतलब 25 cm 25 cm तो यह जो angle subtend होगा इसको यह alpha का mag jam value हो गया तो बोलो alpha mag jam कितना हो गया तुमारा h by d हो गया h by d हो गया अब तुमको यह magnifying power जैसे simple microscope ठीक है तो simple microscope क्या है एक तरह का convex lens है ठीक है जनरली इसका focal length हम लोग small रखते हैं और क्यों रखते हैं यह सब analysis जानना है ठीक है तो जैसे अपना simple microscope में देखो अच्छा one thing more magnifying power जो होगा वो दो तरह का होगा एक magnifying power infinity होगा और एक magnifying power d होगा इसमें बोलो image कहां पर बनेगा infinity पर बनेगा भी का value क्या होगा infinity तो u क्या होगा minus f होगा और इसमें तुम भी जो लोगे वो minus d लोगे और u इसके लिए minus u minimum अब इसको हमें f के term में निकालना पड़ेगा ठीक है न तो यही तो इसको हम लोग निकालेंगे पहले एक एक करके मैं पहला case देखता हूँ magnifying power जब तुमको मतलब define करना हो जब image कहां पर बन जाए infinity पर तो देखो यह simple microscope यह माल लो object है तुमारा यह बोलो f लोगे तो यहां से यह आपका i receive कर रहा है अब image जो होगा इसी line पर कहीं पर बनेगा ठीक है तो तुमको पता है कि अगर u minus f लेते हो तो v minus infinity होता है तो कहीं इधर आपका image आपको बनने वाला है ठीक है अब मान लो ऐसा कुछ तो यह focus से गुजरेगा तो मान के चलो ऐसा यह infinity पर मतलब यह infinity दूरी मैं बोलता हूँ ऐसा compare मतलब बस समझाने के लिए ठीक है मतलब बहुत दूर है तो चलो यह देखलो अब यह beta बोलोगे actually यह तो यहां से भी निकल जाएगा तो beta is equal to कितना हो गया h by d हो गया आपका तो h h गया तो कितना आ गया d by f आ गया ठीक है तो इस case में आपका जब magnifying power तुम्हारा बोलो अगर infinity लेते हो तो answer will be d by f ठीक है जैसे माल लो f ने तुमने 5 cm ले लिया और d अपना 25 है cm तो अपना magnifying power अगर इसको normal adjustments बोलते हैं ठीक है क्या बोलेंगे normal adjustment तो ये अपना 25 by 5 तो ये 5 times हो जाएगा ठीक है इसका answer 5 हो जाएगा ठीक है तो अब ये आपका magnifying power हो गया 5 times और अगर माल लो अब तुम्हारा interest है कि और भी उसको magnified किया जाए 5 से जादा किया जाए ठीक है तो ऐसा नहीं कि आपका एक उसका limit है ठीक है न अभी हमारा 5 मिला आपका d25 लिया f लिया आपका 5 तो d by f तो ये तो 5 मिल रहा है ठीक है अब मैं चाह रहा हूँ कि 6 करना चाह रहा हूँ ठीक है न कुछ मेरा मन कर रहा है तो अब क्या होगा कि अब मुझे थोड़ा सा जिसे कि ये ये एच हो गया ये रखना पड़ेगा यू मीनिमम राइट और इसका देखो ये आई रिसीब कर रहा है इधर कहीं पर इसमें ये इमेज इधर कहीं इसी लाइन में बनेगा और ये माइनस दी लेना पड़ेगा ठीक है न क्योंकि यू मिनमम तो निकानला मुझे पता नहीं है और ये बीटा हो जाएगा ठीक है और इसमें कुछ इस तरह कैसे मान लिजे ये ये एफ हो गया इधर तो ऐसा कुछ मान लिजे बन रहा है तो ये situation रो रहा है तो देखो 1 by V मतलब V का value कितना minus D U का value minus U minimum ये भी एक questions बन सकता है एक तो magnifying power तो बनेगा ही और कितना ये रखेंगे U minimum को भी किसके टर्म में बोलो D और F के टर्म में है तो 1 by V 1 by U तो 1 by minus D minus minus U minimum is equal to 1 by plus F तो अब देखो इसमें तुम निकालो इसका जो value होगा कितना हो जाएगा ये तो plus हो गया तो U minimum is equal to 1 by D plus 1 by F तो D F D plus F तो ये 1 by U minimum तो U minimum बोलो कितना हो गया ये हो गया तुमारा D F D plus F ये आ गया तो अब हमारा जो बीटा जो होगा वो कितना हो जाएगा बोलो H by U minimum ठीक है तो ये magnifying power अगर D के case में तुम जब image D पर बन रहा है final image तो बीटा by alpha तो H by U minimum and H by D तो तुमारा क्या हो गया D by U minimum तो अब निकाल लो इसमें magnifying power बोलो D by U minimum U minimum कितना हो गया D F and D plus F तो ये DD गया D plus F by F तो ये 1 plus ये D by F plus 1 ये D by F plus 1 ये देखो बढ़ गया आपका magnifying power कब image जब minus D पर इसको strain आई adjustment बोलेंगे थोड़ा ये देखने में आई पर strain आता है लेकिन ये magnified होता है ज्यादा magnified होता है तो जैसे अपन D F कितना लिये थे 5 D 25 तो D by F हो गया 5 मतलब 25 by 5 तो ये 5 और अभी D by F plus 1 तो ये हो गया आपका 6 ठीक है ये भी question बन सकता है कि इतना के लिए 6 के लिए आपका U minimum क्या होगा तो U minimum क्या होता है D F upon D plus F ठीक है न D F upon D plus F तो 25 into 5 and 25 plus F 30 ठीक है तो ये हो गया आपका 6 तो मतलब 4 point something आएगा आपको तो I hope कि ये आपको समझ में आ रहा है ठीक है न तो ये आपका magnifying power निकालने का उसी तरीके से आपका compound microscope का भी होता है ठीक है न compound microscope में कैसे हम लोड़ इसका करते है compound microscope में क्या होता है double lens होते है objective और eye piece मतलब ये objective हो गया और ये eye piece हो गया ये A4 और A5 तो देखो इसमें आपको इसका जो magnifying power define करेंगे minus VO by EO and ये linear magnification लेंगे इसका पहले वाले का और magnifying power of the eye piece लेंगे ठीक है तो वही चीज़ है इसमें आपको ये आपका इस तरीके से ठीक है इधर eye में receive हो रहा है ठीक है न तो ये आपना EO हो गया ठीक है अब इसमें आपको यहां से कुछ image आपका final mid बनेगा ऐसा तो ये इस तरीके से ठीक है अपना तो अगर ये fe होता है तो समझो कि ये आपका image कहीं इधर ये infinity right तो इस case में आपको ये d by fe ठीक है न d by fe तो minus v o by e o and d by क्या हो गया fe हो गया ये magnifying power at infinity और in the same manner आपका magnifying power अगर d पर बनना है तो minus v o e o one plus d by fe ठीक है अब ये देख लिजे आपको ये सब है इसमे तो ये e o है और ये कहलाएगा v o कहलाएगा ठीक है इसमे length of the tube पुछेगा तो ये v o plus क्या हो जाएगा f e हो जाएगा तो ऐसे हम लोग इसमें भी अच्छा numericals होगरा discuss कर सकते हैं एक बार आप लोग देखिए फिर आगे कभी इसमें class में मैं discuss करता हूँ ओके थैंक्यो